दोस्तों ये बात तो आप जानते ही हैं कि बॉलेवुड आक्टरेस सालिया भट और रनबीर कपूर एक महीना पहले ही मम्मी पापा बने हैं। साथ ही अपनी अपकामिंग फिल्मों की शूटिंग के लिए वो लौट आये हैं। सबसे बड़ी सीक्योरिटी इस बात को लेकर है कि जब मेरे बच्चे 20 या 21 के होंगे उस वक्त में 60 साल का हो जाओंगा। क्या मैं उनके साथ फुटबॉल खिल पाऊंगा। क्या मैं उनके साथ दोड़ पाऊंगा। ऐसे में ये पल उनके जंदगी का सबसे खास पल है। अपने लेटिस इंटर्व्यू में रंबीर कापोर जिस तरीके से बात करते नजर आएं हैं इस बात से साफ पता लग रहा है कि उनके लाइफ में कितनी सारी इंसिक्योरिटीज हैं पापा बनने के बाद। अब ये बात तो बिलकुल उनकी ठीक है कि अगर आप 40 साल के उमर में पापा बने हैं तो जब आपके बच्चे 20 साल के हो जाएंगे उस वक्त आप 60 साल के हो जाएंगे और आपके बौडी में उतनी एनरजी नहीं रहेगी कि आप अपने बच्चों के साथ खेल कुद पाए रंबीर कपूर इस सी बात को लेकर थोड़ा सा परिशान नजर आएंगे और इंटर्व्यू में अपनी बेटी रहा को लेकर धीर सारी बात देगी हैं हाला कि अपनी इस चिंता में वक्त ना गवाते हुए फिल्म आक्टर अपनी अगली फिल्मों की शूटिंग में काफी बिजी हो चुके हैं फिलाल तो आलिया अभी सिर्फ रहा का खयाल रख रही है ऐसे में वो भी जल्दी से वापसी नहीं करेंगी फिल्म आक्टर जल्द ही डारेक्टर लव रंजन की फिल्म आक्टर से शृधा कपूर की साथ नजर आने वाले हैं ऐसी रिपोर्ट से एक रोमैंटिक कॉमेडी फिल्म है इसके अलावा ब्रहमास्तर टू में भी नजर आएंगे रंबीर कपूर अब जस तरीके से अपने लेटेस इंटरव्यू में रंबीर कपूर ने अपनी बेटी राहा को लेकर आलिया को लेकर ठेर सारी बाते की हैं उसके साथ ही अपनी सि जल्दी से हमारे कॉमेंट सेक्षिन में आगर बताएं अगर आपने अभी तक फिल्मे बीट को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजी अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उससे भी लाइक कीजिए बॉलिवुट टीवी से जुड़ी त कर दो कर दो कर दो